हेलो एवरीवन, आज मैं आपको लेवल सिक्स का four digit divided by one digit division abacus पे कैसे करते हैं वो सिखाऊंगी। इसमें भी हम थ्री पीस को ही फॉलो करेंगे। फर्स्ट पी, पहले हम क्वेश्चन की पोजीशन फाइंड आउट करेंगे। सेकंड पी, फिर abacus में क्वेश्चन को प्लेस करेंगे। थर्ड पी, हम अपना प्रोसेस करेंगे। पहले हम क्वेश्चन की पोजीशन निकालेंगे। जैसे हमारा क्वेश्चन है one six nine five divided by three. पहले हम इसकी पोजीशन निकालेंगे। पोजीशन निकालने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे हमारे लेफ्ट साइड कितने डिजिट है, फोर डिजिट है, वन टू थ्री फोर। यहाँ पर हमने फोर लिख दिया। डिवीज़न का जो मतलब है उसका मतलब होता है रिपीटेड सब्सट्रैक्शन। तो यहाँ सब्सट्रैक्शन का जो साइन कौन सा है, माइनस का है, वन प्लस, और राइट साइड कितने डिजिट है, वन डिजिट है। ठीक है, ये हमने, ये हमने इसको फार्मूला की तरह आप लेके चल सकते हैं कि हमने इसको फार्मूला की तरह हमने ये लिखना ही लिखना है। अब हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। Four minus one plus one कितना आया, टू। अब फोर में से टू लेस करके हमारे पास क्या इतना आ गया, टू। तो इस क्वेश्चन की पोजीशन क्या आ गई हमारे पास, टू पोजीशन आ गई। तो आपने देख लिया, जब भी four digit divided by one digit हम करेंगे तो उसकी पोजीशन हमेशा वन डिजिट आएगी। एक मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने two digit divided by one digit और three digit divided by one digit के क्वेश्चंस करना कैसे सॉल्व करना है कैसे सिखाए थे। तो आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप उसको देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, सेकंड पोजीशन आई है इसकी, तो सेकंड पोजीशन हमारी आपको पता ही है, सेंटर पॉइंट जो है हमारा फर्स्ट पोजीशन है। तो हम सेकंड पोजीशन हमारी कौन सी होगी, इसके साथ वाले हाउस में। अब इसके साथ वाले जो यहाँ से हम सेकंड पोजीशन से हम वन सिक्स नाइन फाइव को प्लेस करेंगे। अब हमने इसको करना है, डिवाइड करना है थ्री से। अब जो वन है, फर्स्ट डिजिट क्या है हमारे पास, वन। वन हम थ्री से डिवाइडेड नहीं, डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि वन जो है हमारे जो डिवाइज़र थ्री है उससे स्मॉलर है। तो हमने इसके साथ वाले हाउस भी ले लिया, तो ये कितना आ गया, सिक्सटीन। अब थ्री के टेबल में सिक्सटीन नहीं आता तो हम उससे लेस क्या आता है, फिफ्टीन। अब हम क्या करें, टू, हमने टू रॉड्स लिए हैं तो बिल्कुल साथ वाले हाउस में फाइव कर देंगे, थ्री फाइव ज़ा और फिफ्टीन को हमने लेस कर दिया।
अब हमारे पास वन रह गया, वन हमारा थ्री से डिवाइड नहीं हो सकता, तो सात वाले हाउस का डिजिट ले लिया हमने, यहाँ पर क्या आ गया नाइनटीन बन गया ये। अब थ्री के टेबल पे नाइनटीन नहीं आता, उससे लेस क्या आता है थ्री सिक्स ज़ा एटीन। अब फिर हमने टू रॉड्स लिए हैं तो सिक्स हमारा यहाँ पर आ गया साथ बिल्कुल इमीडिएट क्वेश्चन के, और एटीन हमने लेस कर दिया। अब हमारे पास रह गया वन। अब वन फिर हम नहीं कर सकते अगेन, तो हमने सात वाले हाउस का डिजिट को भी ले लिया, ये बन गया फिफ्टीन। अब थ्री के टेबल में फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन आता है। फिर हमने टू डी टू रॉड्स लिए हैं तो बिल्कुल सात वाले हाउस में यहाँ पर फाइव को प्लेस करेंगे और फिफ्टीन को लेस कर देंगे। हमारा आंसर क्या आ गया five hundred sixty five. One six nine five divided by three five six five आ गया। जब आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो ये आप विदाउट Abacus ईजिली कर पाओगे, डिवीज़न को भी ईजिली कर पाओगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम, double three two four divided by four. अब इसकी पोजीशन भी वही same, four minus one plus one, तो फोर माइनस टू हमारे पास क्या आ गई, टू पोजीशन आ गई। जब भी हमने four digit divided by one digit करना है तो हमारी पोजीशन हमेशा टू ही आएगी। मैं आपको एक बार दोबारा से कहना चाहती हूँ, इसके जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है two digit divided by one digit और three digit divided by one digit, वो वाली वीडियो ज़रूर देखें, उसके बाद ये आपको बहुत जल्दी समझ आ जाएगा। अब टू पोजीशन से हमने थ्री थ्री टू फोर हमने प्लेस कर दिया, three three two four abacus पे प्लेस कर दिया। अब हमने डिवाइड किससे करना है, फोर से डिवाइड करना है। अब जो फर्स्ट जो डिजिट है थ्री है, ये भी हमारे जो डिवाइज़र फोर से स्मॉलर है तो हम इसको नहीं कर सकते, तो इसके साथ वाला डिजिट हमने ले लिया, ये बन गया हमारे पास थर्टी थ्री। अब फोर के टेबल में थर्टी थ्री आता है, ये हमने देख रहे हैं। अगर थर्टी थ्री नहीं आता तो हम उसके नज़दीक कौन सा नंबर आता है, जैसे फोर एट ज़ा थर्टी टू, तो हम यहाँ पर टू रोड्स ले रहे हैं, तो बिल्कुल इसके साथ वाले हाउस में हम आंसर को लिखेंगे एट और थर्टी टू को हमने लेस कर दिया। अब ये हमारे पास बन गया ट्वेल्व, क्योंकि वन नहीं हम कर सकते तो हम ये इसके साथ वाले रॉड का डिजिट भी ले लेंगे, तो ये ट्वेल्व बन गया। अब ये ट्वेल्व जो है ये हमारे फोर के टेबल में आता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। फिर हमने टू रॉड्स लिए हैं तो बिल्कुल साथ वाले हाउस में हम आंसर को लिखेंगे थ्री और ट्वेल्व हमने लेस कर दिया। अब बचा हमारे पास फोर। अब फोर जो है हमारे पास सिर्फ सिंगल रॉड पे है, ठीक है। अब फोर वन ज़ा फोर, अब हमने सिंगल रॉड लिए तो इसके जो साथ वाली रॉड को स्किप करके यहाँ पर हम वन लिखेंगे और फोर को हम लेस कर देंगे। हमारा आंसर क्या आ गया eight hundred thirty one. Double three two four divided by four का हमारे पास आंसर आ गया एट हंड्रेड थर्टी वन।
एक और ले लेते हैं हम question, one six seven five divided by five. अब इसकी पोजीशन भी हमारे पास टू ही आएगी, ठीक है। अब वो आपको निकालनी आ गई है, ये हमें पता होना चाहिए कि हमें पोजीशन कैसे निकालते हैं। वन सिक्स सेवन फाइव मैंने Abacus पे प्लेस कर दिया, ठीक है। अब हम अपना प्रोसेस करते हैं, हमने किससे डिवाइड करना है, फाइव से। अगेन हम वन को नहीं कर सकते क्योंकि जो वन है हमारे डिवाइज़र फाइव से स्मॉलर नंबर है, तो इसके साथ वाला नंबर भी हम ले लेंगे, ये है सिक्स, तो ये बन गया हमारा सिक्सटीन। फाइव के टेबल पे जो सिक्सटीन नहीं आता उससे लेस आता है, मतलब कि सिक्सटीन के जो नज़दीक है वो है थ्री ज़ा फिफ्टीन। हमने हमेशा नज़दीक वाला नंबर लेना है, ठीक है। जैसे अब लेस तो टेन भी होता है, फाइव टू ज़ा टेन, पर हमने टेन नहीं, जो हमारा सिक्सटीन के नज़दीक है, जैसे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी नहीं ले सकते, तो हम यहाँ पर फिफ्टीन लेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो हमने अगेन टू रॉड्स लिए हैं, आंसर बिल्कुल साथ वाले हाउस में लिखेंगे और फिफ्टीन को हम लेस कर देंगे। फिर हमारे पास वन रह गया, वन हमारा डिवाइड नहीं कर सकते तो हम साथ वाले हाउस का भी डिजिट ले लेंगे, ये है सेवन, अब ये बन गया सेवनटीन। अब फाइव के टेबल में सेवनटीन नहीं आता, उसके नज़दीक वही फिफ्टीन आ रहा है, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री है, बिल्कुल टू रॉड्स लिए हैं तो साथ वाले हाउस में लिख कर दिया हमने आंसर को और हमने फिफ्टीन को लेस कर दिया। अब हमारे पास टू रह गया, टू को हम डिवाइड नहीं कर सकते फाइव से, तो हम साथ वाले हाउस का डिजिट ले लेंगे, तो उसमें फाइव है तो ये बन गया ट्वेंटी फाइव। अब जो फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर टू रॉड्स हैं बिल्कुल इमीडिएट वाले जो हाउस है उसमें फाइव को प्लेस करेंगे और ट्वेंटी फाइव को हम लेस कर देंगे, तो हमारा आंसर क्या आ गया three three five. One six seven five divided by five का आंसर आ गया थ्री हंड्रेड थर्टी फाइव। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग, eight nine one zero divided by three. इसकी पोजीशन भी हमारे पास टू आएगी क्योंकि four digit divided by one digit है, ठीक है। अब सेकंड हाउस से हमने eight nine one zero place कर दिया। अब हमने किससे करना है, थ्री से। अब एट जो है, जो फर्स्ट रॉड पे जो हमारा नंबर है वो है एट, ये हमारे डिवाइज़र थ्री से बिगर नंबर है, तो हम करेंगे, देखेंगे थ्री के टेबल में एट आता है, अगर नहीं आता है तो हम उसके नज़दीक नंबर लेंगे लेस, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब यहाँ पर हम सिंगल रॉड ले रहे हैं तो हम अपना आंसर कहाँ लिखेंगे, इसके साथ वाली रॉड को छोड़कर, हाउस बोल लो, रॉड रॉड बोल लो, पोजीशन बोल लो, जो मर्जी बोल सकते हैं हम, इसके साथ वाले हाउस को छोड़कर हम यहाँ पर टू प्लेस करेंगे और सिक्स को लेस कर देंगे।
अब टू हम थ्री से डिवाइड नहीं कर सकते तो हमारे पास क्या आ गया? ट्वेंटी नाइन। हमने सात वाले हाउस का डिजिट ले लिया तो ये नाइन है तो ये ट्वेंटी नाइन बन गया। अब ट्वेंटी नाइन थ्री के टेबल पे नहीं आता, उससे नज़दीक जो है हमारे पास आता है थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो नाइन मैंने यहाँ प्लेस कर दिया, ट्वेंटी सेवन को मैंने लेस कर दिया। ठीक है, अब हमारे पास टू अगेन हम नहीं कर सकते डिवाइड, तो हमने सात वाले हाउस का डिजिट ले लिया, वो है वन, तो ये बन गया हमारे पास ट्वेंटी वन। अब ये फिर टू रॉड्स है तो इसके साथ वाले हाउस में सेवन को प्लेस करेंगे और ट्वेंटी वन को लेस कर देंगे, तो हमारा आंसर क्या आ गया। अब हमने यहाँ पर फर्स्ट हाउस तक काउंट करना होता है, तो हमारा आंसर आ गया two nine seven zero. Eight nine one zero divided by three का आंसर हमारे पास आ गया टू नाइन सेवन ज़ीरो। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं हम लोग। हमारे पास जैसे है five nine two two divided by eight, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा ध्यान से देखना। अब यहाँ पर इसकी पोजीशन भी वही टू आई है क्योंकि four digit divided by one digit है। Two house one five nine two two मैंने प्लेस कर दिए यहाँ पर। अब हमने एट से डिवाइड करना है, तो अब फाइव एट से डिवाइड नहीं हो सकता क्योंकि जो डिवाइज़र एट है, फाइव जो है स्मॉलर नंबर है उससे। तो हमने सात वाले हाउस का डिजिट ले लिया, तो ये कितना है नाइन, तो ये कितना बन गया फिफ्टी नाइन। अब एट के टेबल में फिफ्टी नाइन आता है, एट के टेबल में फिफ्टी नाइन ही आता, उससे लेस कहता है एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो अब टू रॉड्स ले रहे हैं, बिल्कुल साथ वाले हाउस में हमने सेवन प्लेस कर दिया और फिफ्टी सिक्स को लेस कर दिया क्वेश्चन में से। अब हमारे पास थ्री रह गया, थ्री हम डिवाइड नहीं कर सकते एट से, तो हमने सात वाले हाउस का डिजिट ले लिया टू, तो ये बन गया थर्टी टू। अब एट के टेबल में थर्टी टू आता है, यस, एट फोर ज़ा थर्टी टू। तो अब यहाँ पर टू रॉड्स लिए हैं, बिल्कुल साथ वाले हाउस में हमने आंसर लिख दिया और थर्टी टू को हमने लेस कर दिया। अब हमारे पास क्या बच गया, सिर्फ टू बच गया। अब टू जो है ये जो हमारे जो है इससे जो डिवाइज़र है एट से छोटा है, ठीक है, तो इसको हम डिवाइड करें तो ये हमारे पास रिमाइंडर बन गया। ठीक है, अभी मैं इस वीडियो में आपको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो नहीं बताऊंगी, वो मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, उसमें आपको डिटेल में समझाऊंगी। इसमें हमारा सिर्फ यहाँ पर रिमाइंडर तक हम बताएंगे आपको। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, हमने फर्स्ट हाउस तक काउंट करना होता है क्योंकि फर्स्ट हाउस से ही हमारा स्टार्ट होता है ना क्वेश्चन। तो सेवन फोर ज़ीरो हमारा क्वोशेंट आ गया और रिमाइंडर क्या है हमारे पास टू, तो इसको हम ब्रैकेट में लिख देंगे टू को। तो हमारा क्या आंसर आ गया, five nine two two divided by eight का सेवन फोर ज़ीरो रिमाइंडर टू।
मुझे उम्मीद है कि आपको 4 digit divided by 1 digit abacus पे कैसे करते हैं समझ आ गया होगा। इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं रिमाइंडर को वो सिखाऊंगी, और एक और वीडियो बनाऊंगी जिसमें डेसिमल डिवीज़न होगी। डेसिमल डिवीज़न जैसे 16.75 डिवाइडेड बाय 0.5 हम कैसे करेंगे, ठीक है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है और Abacus के मेथड बहुत ही इजी इजी है, तो इसलिए आप मेरे चैनल को Subscribe कर लें तो सो दैट जब भी मैं वो वीडियो बनाऊं तो आपको मिल सके। Thank you for watching.